आज मैं सभी का comment का जवाब दूंगा। चलिए शुरू करते हैं। लेटेस्ट comment है सुभाजित मोंडल का, यहाँ पर देख सकते हैं। ये लिखते हैं, मेरा एसीटीटी में हुआ है, पंद्रह तारीख ज्वाइनिंग था, लेकिन कोविड पॉजिटिव के लिए मैं नहीं ज्वाइन कर पाया। मैं ईमेल कर दिया है सर, इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा? देखिए, अगर आप कोविड पॉजिटिव के चलते आप नहीं पहुंच पाए, आप ज्वाइन नहीं कर पाए, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। फिर से आप वहां पर जाइए, रिपोर्ट करिए, आपको फिर से ज्वाइनिंग मिलना चाहिए। और आगे यहाँ पर देखिए ये क्या लिखते हैं, सर स्किल टेस्ट के ऊपर एक वीडियो बनाइए, मैं मैकेनिकल ब्रांच से हूँ, स्किल टेस्ट का कोई आइडिया नहीं है, कैसे प्रिपरेशन करूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा। चलिए इसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगा। अगर जिन लोगों को मालूम है इनमें आप comment कर दीजिए, इनका comment का रिप्लाई कर दीजिए तो अच्छा होगा। अब चलते हैं आगे का comment देखते हैं कि आगे क्या लिख रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए ये दो comment एक ही लग रहा है। सर एसीटीटी में अगर कोई ज्वाइन करता है एंड अगर कभी आ, कहीं और भी अच्छा जॉब या मन के लायक दूसरा डिपार्टमेंट सिलेक्शन होता है तो उसके लिए NOC मिल जाता है या फिर बॉन्ड भर के रिजाइन कर सकते हैं ताकि जहां पर गए हैं। अच्छा, इसको पूरा पढ़ना होगा, आगे भी कुछ लिखा हुआ है, मैं रीड मोर में टच कर लिया। फिर से देखिए, सर एसीटीटी में अगर कोई ज्वाइन करता है एंड अगर कहीं और भी अच्छा जॉब या मन के लायक दूसरा डिपार्टमेंट में सिलेक्शन होता है उसके लिए NOC मिल जाता है या फिर बॉन्ड भर के रिजाइन कर सकते हैं ताकि जहां सिलेक्शन हुआ है वहां कोई प्रॉब्लम न हो। इस मैटर पर थोड़ा डिटेल में बताइए। ठीक है, तो यही बात बोल रहे हैं कि NOC मिलता है कि या या बॉन्ड भर के रिजाइन करना पड़ता है अगर आपको कहीं पर दूसरा नौकरी में जाना है तो उसके लिए। तो देखिए, आपको sail में NOC तुरंत तो नहीं मिलेगा, ये क्लियर है। आप अगर ज्वाइन करते हैं sail में या अभी ट्रेनिंग में है sail में और आप चाहते हैं NOC, तो NOC नहीं मिलेगा, आपको NOC मिलेगा पाँच साल के बाद ही। ये क्लियर है, ये आप याद रखिएगा। अगर आप sail में ज्वाइन कर चुके हैं और दूसरे जॉब में जाना चाहते हैं, मान के चलिए पहले ही आप एग्जाम भरे हैं, तो आपको क्या करना है, आप रिजाइन दे सकते हैं। sail में आप कभी भी रिजाइन दे सकते हैं अगर आपको नौकरी अच्छा नहीं लगा, अगर sail में जो डिपार्टमेंट में आपको जॉब मिला है या जो काम मिला है वो काम पसंद नहीं है या डिपार्टमेंट sail का पसंद नहीं है, तो आप तुरंत रिजाइन दे सकते हैं। इसमें कोई बॉन्ड नहीं है, आपको कोई बॉन्ड भरने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर हो चुका होगा। तो जब चाहे तब आप sail से रिजाइन दे के आप छोड़ सकते हैं। लेकिन एक चीज़ मैं इसी में बताना चाहूँगा, आप sail में जॉब कर रहे हैं और उसी बीच में कोई वैकेंसी आ गया और फॉर्म आपको भरना है तो यहाँ से NOC तो मिलेगा नहीं, तो क्या करेंगे, जब आप फॉर्म भरेंगे ना, जब आप फॉर्म भरेंगे तो उसमें आप जॉब कर रहे हैं सेल में, ये डिटेल नहीं भरिएगा। क्लियर है ना? तो आपको आगे चलकर कोई दिक्कत नहीं होगा क्योंकि यहाँ से NOC तो मिलेगा नहीं। अब आगे चलते हैं आगे। अच्छा, ये जो है सेम था, यहाँ पर देखिए ये जो लिखा हुआ है कमेंट, ये सेम कमेंट था, सेम व्यक्ति हैं ऋषिकेश ऋषि। अब चलते हैं आगे, ये क्या बोलते हैं यहाँ पर देखिए आ गया है दूसरा कमेंट, सर अभी कोई OCTT में ज्वाइन करता है तो स्टाइपन कितना होगा, 10,700 या फिर उससे ज़्यादा? तो देखिए स्टाइपन में कोई डिस्कस तो नहीं हुआ है, इस बार जो पे रिवीजन हुआ है उसमें कोई डिस्कस नहीं हुआ स्टाइपन के लिए। तो जो पहले से मिलते आ रहा है, जैसे OCTT के लिए पहला साल में कितना है 10,700 और दूसरा का साल में 12,200 रुपया, तो यही मिलेगा, जो कि बहुत ही कम है। दो साल जो ट्रेनिंग पीरियड है ना, बहुत ही मुश्किल से गुजरता है और सेल में ही ऐसा है कि बहुत कम पैसा मिलता है ट्रेनिंग में, और जगह में तो कम से कम बेसिक और डीए मिलता ही है, यानी कि salary मिलता है, लेकिन सेल में आपको स्टाइपेंड मिलता है। इसको हटाना चाहिए, बहुत बार आंदोलन भी हुआ है, इसको हटाना चाहिए, लेकिन मैनेजमेंट हटा नहीं रहा है क्योंकि दो साल इतना कम पैसे में काम करना बहुत ही मुश्किल होता है, रुला देता है। तो अब चलते हैं आगे, देखते हैं सर FCNL का न्यू वेज रिवीजन कब होगा, how many days wait wage revision. अच्छा, इसके बारे में थोड़ा सा मैं जानकारी ले लूँगा, उसके बाद मैं बताऊंगा कि FCNL का वेज रिवीजन कब होगा। देखिए अभी कोविड के चलते और कुछ कंपनी लॉस में रहता है ना, तो उस समय उस दौरान में पे रिवीजन नहीं होता है लगभग में। सेल में भी वैसा ही हुआ था। सेल में 2017 में एक बार यहाँ पर समझ लीजिए, <coughs> सेल में 2017 में होना था, लेकिन कब हुआ, दो हज़ार 2021 में अक्टूबर महीना में हुआ। सोचिए कितना टाइम मतलब कि लगा। तो कभी-कभी ऐसा होता है कंपनी में या फिर PSU में, अगर कोई कंपनी लॉस में जा रहा है तो वेज बोर्ड यानी कि पे रिवीजन नहीं होता है। जब वो फ़ायदे में आने लगता है, एक दो साल कंटिन्यू फ़ायदे में हो जाता है तो वेज बोर्ड होता है। इस तरह का कुछ नियम है। अब चलते हैं आगे। आगे यहाँ पर देखिए वीर बहादुर क्या लिखते हैं, सर एस थ्री ग्रेड में ज्वाइन करने पर अब कितना पेमेंट मिलता है बताइए please, first and second year दोनों में। अच्छा, फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर यानी कि आप ट्रेनिंग वाला बात बोल रहे हैं ना, तो फर्स्ट ईयर में आपको दस हज़ार सात सौ पहले जो मिलता था वही मिलेगा, और सेकेंड ईयर में बारह हज़ार दो सौ रुपया यही आपको मिलेगा। ये है स्टाइपेंड के रूप में, salary नहीं है। अगर salary मिलता ना तो कम से कम आप लोगों को लगभग में चालीस हज़ार होता या थोड़ा सा कम होता, अगर ट्रेनिंग पीरियड में भी अगर पूरा salary मिलता तो। लेकिन सेल में salary नहीं मिलता है ट्रेनिंग पीरियड में, और दो साल का ट्रेनिंग पीरियड ये बहुत ज़्यादा है, कम से कम एक साल करना चाहिए या दो साल भी है तो मतलब कि कम से कम बेसिक और डीए मिलना चाहिए था। अब चलते हैं आगे, यहाँ पर देखिए ये क्या लिखते हैं, Satish Pradhan, sir S three से एस फोर आने का प्रोसेस प्रोसेस है और कितना टाइम लगता है मिनिमम प्लीज। अच्छा, एस थ्री से एस फोर जाने में आपको चार साल का समय लगता है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा डिटेल में समझिएगा। आप ज्वाइन करते हैं तो दो साल तो ट्रेनिंग में लग जाता है, तो क्या दो साल के बाद फिर से चार साल लगेगा एस फोर में जाने के लिए? तो ऐसा नहीं है, आप यहाँ पर समझिएगा फिर से। तो आपको एस थ्री से एस फोर जाने में आप जिस दिन ज्वाइन करते हैं सेल में उसी दिन समझ लीजिए कि आप एस थ्री में हैं। हालांकि आप दो साल ट्रेनिंग में रहते हैं, लेकिन आपको समझना है कि जिस दिन आप ज्वाइन किए हैं उसी दिन से आप एस थ्री में हैं। तो जिस दिन से ज्वाइन किए हैं उस दिन से जिस दिन चार साल हो जाएगा उस दिन आप एस फोर में चले जाएंगे। क्लियर है ना? यानी कि चार साल टाइम लगता है, जिस दिन आप ज्वाइन किए हैं उस दिन से चार साल हो जाएगा तो आपको एस फोर ग्रेड मिल जाएगा। अब चलते हैं आगे, ये क्या लिखते हैं यहाँ पर देख लीजिए, ये क्या लिख रहे हैं, सेल में जॉब पाने के लिए टेन और आईटीआई में कितना परसेंट चाहिए? परसेंटेज इसमें तो देखिए परसेंटेज तो नहीं देखा जाता है, लेकिन कम से कम तो 45% तो होना चाहिए। लेकिन 45% तो क्या डिप्लोमा हो या आईटीआई हो, 45% से तो ऊपर ही होता है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर 45% से आपका ऊपर है तो आप कभी भी डाउट नहीं करिए, आपको <coughs> हर एक जगह चांस मिलेगा। अच्छा, यहाँ पर देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, पी के शुक्ला जी बोलते हैं सेल बर्नपुर में ओसीटी का क्वार्टर दिखाओ जी। अच्छा क्वार्टर, अच्छा बर्नपुर में तो मैं नहीं हूँ, लेकिन बर्नपुर में मेरा दोस्त लोग ज्वाइन किए थे तो वहाँ पर मैंने गया था। तो क्वार्टर ओसीटीटी और एसीटीटी कैटेगरी बना के यहाँ पर कोई क्वार्टर ऐसा नहीं है, सभी के लिए सेम क्वार्टर है, लेकिन कैटेगरी वाइज है, समझने का प्रयास कीजिएगा। जैसे मैं दुर्गापुर की बात करूं तो category one, category two, category three, category four, इस तरीके से Category one, category two, category three, category four इस तरीके से होता है। तो बर्नपुर में मैंने गया था तो वहाँ पर कैटेगरी वन का जो क्वार्टर था बहुत ही छोटा था। आप सोच भी नहीं सकते हैं कि इतना छोटा क्वार्टर क्यों देता है, बहुत ही छोटा। और वहाँ पर क्वार्टर कम होने के कारण एक ही क्वार्टर में दो लोग रहते थे, एक ही क्वार्टर में दो लोग रहते थे। लेकिन आपने अगर क्वार्टर की बात पूछ ही दिया है तो दुर्गापुर में क्वार्टर की कमी नहीं है। दुर्गापुर में बहुत क्वार्टर है। आप जब ज्वाइन करते हैं तो ट्रेनिंग में ही आपको क्वार्टर मिल जाएगा और क्वार्टर अच्छा है। अगर आप कहेंगे तो मैं दुर्गापुर का जो कैटेगरी वन का क्वार्टर है, अभी मैं कैटेगरी वन में ही हूँ, तो कैटेगरी वन का आपको मैं क्वार्टर का वीडियो बना के बना के अपलोड कर दूंगा, तो देख लीजिएगा। लेकिन बरनपुर का जो है, जो फर्स्ट में यानी कि कैटेगरी वन जो मिलता है बहुत ही छोटा है और बरनपुर का थोड़ा सा टाउनशिप जो है ना वो उतना अच्छा नहीं है। लेकिन दुर्गापुर का जो टाउनशिप है बहुत ही अच्छा है। लेकिन अगर आपको नौकरी करना है तो किसी तरीके से तो एडजस्ट करना ही है, रहना ही पड़ेगा। अच्छा, इसके बाद भी यहाँ पर क्या लिख रहे थे, ओसीटीटी का काम। अच्छा, काम यहाँ पर बोल रहे थे ओसी ओसीटी का काम भी बताओ जी। अच्छा, काम की बात करें तो काम तो यहाँ पर आपको जैसे कोई इलेक्ट्रिकल किया है तो इलेक्ट्रिकल ब्रांच से जो ओसीटीटी मतलब कि डिप्लोमा किए हैं उन लोगों का काम क्या होगा। ऐसे यहाँ पर देखिए, सेल की बात करूँ तो आपने जो किया है, जैसे इलेक्ट्रिकल किया है या मैकेनिकल किया है या सिविल किया है, तो उस आधार पर यहाँ आपको काम नहीं मिलेगा, कुछ भी काम मिल सकता है। जैसे अब इलेक्ट्रिकल की बात करें तो स्टील प्लांट में या <coughs> कोई भी प्लांट हो, फैक्ट्री हो, उसमें ओवरहेड क्रेन बहुत ज़्यादा चलता है। तो अगर ओवरहेड क्रेन में कोई प्रॉब्लम आ जाता है तो वहाँ पर इलेक्ट्रिकल वाले जाते हैं ठीक करने के लिए, अगर इलेक्ट्रिकल फॉल्ट हुआ तब। अच्छा, अगर क्रेन चल रहा है तो वहाँ पर मैकेनिकल का भी काम होगा। अगर मैकेनिकल फॉल्ट होता है तो वहाँ पर मैकेनिकल वालों को जाना पड़ेगा ठीक करने के लिए कि क्या प्रॉब्लम हुआ है। लेकिन साथ में साथ में कॉन्ट्रैक्ट लेबर होते हैं जो कि आपको सहायता करेंगे, हेल्प करेंगे <coughs> इस तरीके से। और कहीं पर आपको ऑपरेशन में भी मिल जाएगा। देखिए यहाँ जो काम है ना, कभी-कभी आपको बहुत ही आसान काम मिल जाएगा, कभी-कभी डिफ़िकल्ट भी काम मिल सकता है। जैसे एक मेरा दोस्त है ऑक्सीजन प्लांट में, ऑक्सीजन प्लांट में दुर्गापुर में थे, तो उनका काम क्या था, सिर्फ रीडिंग लेना, प्रेशर कितना है, टेम्परेचर कितना है, ये सब रीडिंग लेना था और रीडिंग लेके आराम से एसी चैम्बर में आके बैठ जाइए। तो ये आसान था। और कहीं-कहीं पर आपको मुश्किल भी होगा, जैसे कोक ओवन, आपने सुना होगा कोक ओवन, तो इसमें आपको थोड़ा सा डिफ़िकल्ट और डरावना भी हो सकता है। तो आप ज्वाइन करके देख सकते हैं कि आपको क्या मिला है, क्या क्या मिला है उस पर आप मतलब सोचिए विचारिए, अगर रहने लायक है तो रहिए, नहीं तो तुरंत रिजाइन मारिए और छोड़कर चले जाइए। अच्छा, एक चीज़ है, आपको आ, मिल सकता है क्रेन ऑपरेटर। <coughs> यहाँ पर समझिएगा, क्रेन ऑपरेटर मिल सकता है। तो क्रेन ऑपरेटर लगभग में ठीक है, आपको तो क्रेन ऑपरेट करना है, लेकिन उसमें काम ज़्यादा रहता है। जैसे क्रेन ऑपरेटर जो भी हैं उनको कम से कम अगर आठ घंटा का ड्यूटी है तो मैक्सिमम उसमें ड्यूटी करना ही पड़ता है। लेकिन बाकी जो ऑपरेशन में है, ऑपरेशन आपने सुना होगा कि ऑपरेशन ड्यूटी होता है, तो उसमें आपको आ, कुछ भी काम मिला है तो मतलब कि आधा घंटा एक घंटा <coughs> के लिए काम किए और उसके बाद आप बैठे हुए हैं, इस तरह का भी कहीं पर काम है। तो अब ये खांसी हो गया जिसके चलते बोलने का फ्लुएंसी थोड़ा सा कम हो गया। तो बिल्कुल समझ में आ गया होगा काम के बारे में। क्रेन ऑपरेटर बन सकते हैं, ऑपरेशन में आपको कुछ भी काम मिल सकता है, जैसे मैंने बोला कि टेम्परेचर लेना, प्रेशर लेना, और कहीं पर है आ, ये लैडल में जब मेटल, लिक्विड मेटल होता है ना, वहाँ पर भी टेम्परेचर लिया जाता है। तो टेम्परेचर लीजिए, ये आपको लगभग में एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा के बाद आएगा। आप टेम्परेचर लीजिए, उसका बैठे रहिए, फिर आपको एक डेढ़ घंटा के बाद आएगा, फिर टेम्परेचर लीजिए और बैठ जाइए आराम से। तो इस तरह का भी है, कहीं कहीं पर मुश्किल काम भी है, कहीं कहीं पर थोड़ा सा बहुत ही हल्का है, मज़ेदार है। अच्छा, इसके बाद यहाँ पर ये क्या लिखते हैं, और खांसी के चलते थोड़ा सा मेरा डिस्टर्बेंस हो रहा है, अगर किन्हीं को कोई प्रॉब्लम हो रहा होगा तो बताइएगा, मैं फिर से बनाऊंगा। ये क्या लिखते हैं, नीलोत्पाल चटर्जी, सर आप दुर्गापुर स्टील प्लांट में हो, मैं भी दुर्गापुर में ही रहता हूँ, चलिए सर एक दिन मीट करते हैं। चलिए, मिलने की अगर ज़रूरत हो, मिलने की बात हो तो मिल लीजिएगा हाँ, मेन गेट में। अच्छा, और ये क्या लिख रहे हैं आगे, अब मैं यहाँ पर देख लेता हूँ। सेल और सीआईएल में डिप्लोमा में डिप्लोमा में लिए क्यों बेटर है। अच्छा, <coughs> सेल और सीआईएल में डिप्लोमा में, अच्छा ये कुछ लिख रहे हैं, मतलब कि सेल और सीआईएल में कौन अच्छा है, यही चीज़ आप लिखना चाह रहे थे, लिए कौन बेटर है ना। तो देखिए, अगर बात करें सीआईएल, वो भी सीआईएल क्या है, मतलब कि कोयला से रिलेटेड है, तो वहाँ पर आपको किस टाइप का जॉब मिलेगा वो मुझे मालूम नहीं है, लेकिन पेमेंट जो होगा सेल से अच्छा होगा, इतना आप जान लीजिए। जो पेमेंट होगा, सैलरी होगा, सेल से अच्छा होगा, लेकिन वहाँ का काम मुझे मालूम नहीं है। और सेल का काम, सेल में काम आपको एक जैसा नहीं है, क्योंकि सेल बहुत बड़ा फैक्ट्री है, इंडस्ट्री है, तो इसमें तरह तरह का काम है। किसी को बहुत आसान काम मिल जाएगा, मज़ेदार काम मिल जाएगा, किसी को थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होगा, मुश्किल होगा, तो इस तरह का है। अगर आप मैकेनिकल किए हैं तो आप <coughs> मेंटेनेंस आपको मिल सकता है, मेंटेनेंस में रहिए, उसमें आपको जैसे मैंने बताया कि क्रेन ख़राब हुआ तो आपको ठीक करने के लिए जाना होगा, साथ में कॉन्ट्रैक्ट लेबर होंगे, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रिक फॉल्ट हुआ तो आपको जाना होगा, इस तरह का। या कहीं पर जैसे मैंने बोला कि एक मेरा दोस्त था ऑक्सीजन प्लांट में दुर्गापुर में, तो उनका काम था सिर्फ टेम्परेचर लेना, प्रेशर लेना, यही काम था, <coughs> तो आसान था। तो कहीं पर आसान काम भी है, कहीं पर मुश्किल काम भी होता है। तो आपको क्या करना है, ज्वाइन करिए, देख लीजिए कि आपको क्या काम मिला। अगर पसंद नहीं आया, अच्छा नहीं है तो रिजाइन करके चले जाइए, इसमें कोई डाउट नहीं है। अच्छा, ये तो मैंने यहाँ पर एक पे स्लिप मैंने अपलोड किया था जिसमें नौ हज़ार दो सौ छप्पन रुपया एक्स्ट्रा था। तो अगर कोई भी ज्वाइन करता है एस सी टी टी या ओ सी टी टी में तो ट्रेनिंग के बाद आपको चालीस हज़ार रुपया मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, और जैसे जैसे आपका ये डीए बढ़ेगा वैसे वैसे आपका वेतन भी बढ़ेगा। डीए तो अभी बहुत ही कम है, जनवरी से कितना होगा, उनतीस परसेंट समथिंग होगा। अब आगे चलते हैं, वीडियो भी लगता है बहुत बड़ा हो गया होगा, <coughs> खांसी भी हो गया ना, जिसके चलते बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। अच्छा, ये क्या लिखते हैं स्टेटस किंग, सर ऐसा कुछ भी नहीं है जो पैसा दे के अच्छा जाता है उसका भी परमानेंट हो जाता। देखिए, अगर आप ज्वाइन किए हैं, चाहे आप जैसे भी ज्वाइन किए, आप सही तरीका से पढ़ाई करके ज्वाइन किए, इंटरव्यू दे के ज्वाइन किए, या कोई <coughs> फोर्जरी तरीके से आ गया, लेकिन जब तक ये मालूम नहीं होता है <coughs> कि जो फोर्जरी तरीके से आया है उसको मालूम हो जाता है, किसी को मालूम चल जाता है कि ये फोर्जरी तरीका से आया है, और आम आदमी को जानने से भी कुछ नहीं होगा। उस पर जो कार्रवाई करने वाले लोग हैं उनको अगर पता चल जाएगा जाएगा कि एक आदमी फोर्जरी तरीके से आया है तो ही उसके साथ कुछ हो सकता है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। और फोर्जरी तरीके से आ, मुझे तो मालूम नहीं है कि फोर्जरी तरीके से यहाँ पर आते हैं, लेकिन हो सकता है किसी को लगाव हो, कुछ हो, इसके बारे में मुझे कुछ भी मालूम नहीं है। लेकिन ज्वाइन करने के बाद किसी को भी औकात नहीं है कि आपको यहाँ नौकरी से हटा दे। लेकिन अगर पाया गया सही, पाया गया कि कोई व्यक्ति फोर्जरी तरीके से आया है तो उसको निकाला जा सकता है, लेकिन आम पब्लिक या वहाँ पर जो ऑफिसर हैं वो नहीं निकाल सकता है। अच्छा, अब आगे चलते हैं। यहाँ पर ये क्या लिखते हैं, सर न्यू पे रिवीजन के बाद सब कुछ <coughs> कितने के बाद आ, कटने के बाद एस वन का सैलरी स्लिप या फिर हैंड में कितना मिलेगा? देखिए ACTT हो या OCTT हो, याद रखिएगा एक डिप्लोमा और एक ITI कोई फर्क नहीं है, सेल में कोई फर्क नहीं है। इसीलिए डिप्लोमा वालों को बहुत पछतावा होता है कि यहाँ तो हम लोग ITI वाला नौकरी कर रहे हैं, क्योंकि ITI और डिप्लोमा का सैलरी में मुश्किल से सात आठ सौ यानी कि एक हज़ार रुपया का, एक हज़ार बारह सौ ग्यारह सौ रुपया का अंतर है। और काम में तो कोई भी अंतर नहीं, जो ITI वाले कर रहे हैं वही डिप्लोमा वाले भी कर रहे हैं। तो डिप्लोमा वालों को हमेशा अफसोस होता है कि हम लोगों को ITI वाला काम मिला है। तो यहाँ पर मैंने क्या बोला, तो अगर आप डिप्लोमा में हैं या ITI में ज्वाइन किए हैं, यानी कि ACTT या OCTT में ज्वाइन किए हैं, तो ट्रेनिंग के बाद चालीस हज़ार होगा। अब कटने की बात करें तो आपको क्या क्या कटेगा, आ, ये बेसिक DA और <coughs> PF कटता है ना, मैं खांसी हो गया मुझे ना इसीलिए कंफ्यूजन होने लगा, PF कटता है तो PF कटेगा, उसके बाद उसके बाद आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं कटेगा। तो कम से कम पैंतीस हज़ार तो आप मान के चलिए <coughs> पैंतीस हज़ार आपको हाथ में मिल जाएगा ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद। <coughs> खांसी बहुत हो गया, ठंडा है ना, ठंडा के चलते। तो अब मैं आगे चलता हूँ यहाँ से फिर से। ये क्या लिखते हैं सर, न्यू पे रिवीजन के बाद, अच्छा वही है ना। अब यहाँ पर ये क्या लिखते हैं, एस थ्री से एस फोर जाने में कितना ईयर लगता है, चार साल। आपने जब से ज्वाइन किया है तब से अगर चार साल हो गया तो आपको एस फोर मिल जाएगा। अगर आप OCTT यानी कि एस थ्री में ज्वाइन किए हैं तो एस थ्री से आप एस फोर में चले जाएंगे। जब से आप ज्वाइन किए हैं तब से अगर <coughs> चार साल हो गया तो। और, <coughs> और <coughs> उसी तरीके से अगर आप एस फोर में चले गए और एस फाइव में जाना है तो चार साल लगेगा। कभी-कभी आपको तीन साल का प्रमोशन भी मिलता है, और शायद ये एस फाइव से एस सिक्स में जाने के लिए तीन साल का लगेगा, ये सर्कुलर आया हुआ था। अब चलते हैं आगे। देखिए ये क्या बोल रहे हैं, पूरा बकवास सैलरी स्ट्रक्चर है। एक डिप्लोमा क्वालिफिकेशन को इतना कम क्यों दिया जाता है? बात सही है कि एक डिप्लोमा वालों को कम से कम तो ज्वाइनिंग के साथ जैसे ही ज्वाइन करते हैं वैसे ही कम से कम चालीस हज़ार पचास हज़ार तो होना चाहिए।
लेकिन लगभग मेरा आठ साल होने वाला है, आठ साल होने वाला है और अभी मेरा ग्रोस कितना है तो पचास हज़ार, आठ साल जॉब करने के बाद। तो ये तो बहुत बुरा है। और दूसरे जगह में जो अगर आठ साल जॉब किया है ना, तो उन लोगों का स्थिति बहुत ही अच्छा है और कहीं पर तो प्रमोशन का पॉलिसी अच्छा है जो कि डिप्लोमा से अच्छा पोस्ट में भी चले जाते हैं। तो रियल में बहुत ही ख़राब है। अच्छा, अब यहाँ पर salary की बात आ ही गया है तो झारखंड जेई में ज्वाइन किया है, सेल में ज्वाइन किया था, सेल से झारखंड जेई में गया तो लगभग में उसका पाँच साल शायद जॉब हुआ होगा। तो उसका अभी वेतन कितना है ग्रोस अंठावन हज़ार, याद रखिएगा अंठावन हज़ार, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, अंठावन हज़ार। यानी कि झारखंड जेई में पाँच साल नौकरी करने के बाद अभी अंठावन हज़ार है। और मैं आठ साल जॉब किया हूँ सेल में तो मेरा कितना है पचास हज़ार, यानी कि आठ हज़ार का डिफरेंस है। और एक चीज़ है मैं सब कुछ बता देना चाहता हूँ, लेकिन सेल में क्वार्टर मिलता है, एचआरए नहीं मिलता है, लेकिन और जगह में आपको हाउस रेंट अलाउंस मिलता है, तो वो मिला के थोड़ा सा ज़्यादा होता है। लेकिन हम लोग को यहाँ पर सेल में एचआरए नहीं मिलता है। और, और जगह में होता क्या है, मेडिकल फैसिलिटी नहीं होता है, लेकिन सेल में जो भी है अच्छा तो नहीं कहेंगे, लेकिन फिर भी हॉस्पिटल का फैसिलिटी आपको लगभग में मिल जाता है। तो कभी-कभी लगता है कि ये सभी मिला जुला कर बात एक ही हो जाता है। अब आगे चलते हैं, ये क्या लिखते हैं, सर ट्रेनिंग में NOC मिलता है या मिलता है क्या? यानी कि ट्रेनिंग में NOC नहीं मिलेगा, ये मैं बहुत बार अब रिपीट कर चुका हूँ, पाँच साल के बाद मिलेगा। और अब चलते हैं आगे, यहाँ पर सेल में नॉन एग्जीक्यूटिव को बेसिक डीए पर्स, इसके अलावा और क्या salary में ऐड होता है? देखिए इसके अलावा जो ऐड होता है ना बहुत ही कम अमाउंट वाला चीज़ होता है, जो कि नहीं के बराबर मान के चलिए, या बाकी सभी को जोड़ेंगे तो दो हज़ार आप एक्स्ट्रा जोड़ लीजिए बस, इससे ज़्यादा नहीं। तो क्लियर है। अब चलते हैं आगे, और टाइम भी ज़्यादा हो चुका होगा, क्योंकि ज़्यादा होगा तो लोग देखेंगे भी नहीं, लेकिन मैं बना देता हूँ क्योंकि ये तो बार-बार नहीं मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए विकास पांडे क्या बोलते हैं, एस वन माइनिंग मेट का बताइए। अच्छा माइनिंग ये मैंने नहीं समझा, एस वन माइनिंग मेट अगर आप सेल में ज्वाइन करते हैं ना तो आपने आईटीआई किया या डिप्लोमा किया या कौन सा ट्रेड में किया, वो कोई मायने मतलब नहीं होता है, आपको कुछ भी काम मिल सकता है, कुछ भी। इसीलिए यहाँ पर जब मैंने ज्वाइन किया था तो यही बताया गया था कि आपने जो पढ़ाई किया है उसको बिल्कुल भूल जाइए, उसको पोटली बांधकर उसको साइड में रख दीजिए।
ऐसा बोला गया था और ऐसा ही होता है। और ये क्या बोल रहे हैं यहाँ पर देखिए, सर ओसीटीटी वालों को कोई ना आ, कौन सा काम करना पड़ता है। देखिए ये भी बहुत सा काम है, लेकिन मैं एग्जाम्पल एग्जाम्पल के लिए बता देता हूँ। आप क्रेन ऑपरेटर बन सकते हैं, क्रेन चला सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मेंटेनेंस, मेंटेनेंस यानी कि अगर आप मैकेनिकल किए हैं या इलेक्ट्रिकल किए हैं तो आप मेंटेनेंस में रह सकते हैं। यानी कि मेंटेनेंस करने का मतलब जैसे क्रेन चलता है तो क्रेन में कोई खराबी हुआ तो आपको ठीक करने के लिए वहाँ पर जाना होगा, आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट लेबर भी होंगे। और कहीं-कहीं पर ऑपरेशन का काम बहुत ही मुश्किल होता है, कहीं पर आपको डिफ़िकल्ट भी होता है। ऑपरेशन में आपको मिल सकता है, तो ऑपरेशन में क्या-क्या होगा, जैसे मैं बताता हूँ, जैसे टेम्परेचर लेना या बहुत तरह तरह का है। इसमें एक डिपार्टमेंट नहीं है, बहुत सा डिपार्टमेंट है। तो कहीं पर आपको आसान भी मिलेगा, कहीं पर आपको डिफ़िकल्ट भी होगा, कहीं पर सिर्फ आपको मशीन में काम करना है तो आसान ही होगा। तो आप एक बार ज्वाइन करके देख सकते हैं, अगर हुआ है सेल में तो, और अगर अच्छा ना आए तो आप तुरंत रिजाइन करिए और यहाँ से चलते बनिए और अच्छा नौकरी का तैयारी करिए। और एक चीज़ मैं इसी बीच में बताना चाहूँगा, डिप्लोमा वाले अगर सोचते हैं कि आपको जेई बनना है, जेई कहलाना है, तो आप तो पीएसयू में तो आए ही नहीं, क्योंकि बहुत सा पीएसयू है जहां पर जेई का पोस्ट मिलता ही नहीं है और सेल में भी जेई का पोस्ट नहीं मिलता है। अगर जूनियर इंजीनियर बनना चाहते हैं तो आप स्टेट गवर्नमेंट में लीजिए या फिर रेलवे जेई में जाइए या फिर एसएससी जेई में जाइए, सेल में मत आइए। आने से यहाँ आप, आपको डिस्टर्बेंस होगा। जब आपको छोटा सा भी नौकरी मिल जाता है तो थोड़ा सा आप आलसी हो जाते हैं कि अब तो नौकरी हो गया। इसीलिए अगर आप जेई बनना चाहते हैं तो आप तैयारी करिए और डायरेक्ट सिर्फ और सिर्फ जेई का ही एग्जाम दीजिए। अच्छा, इसमें क्या ये लिखे हैं ये तो शायद मैं नहीं पढ़ा। सर सेल में केबल ज्वाइंटर का काम क्या होता है और सेल रूम क्वालिटी कैसा है? अच्छा, सेल रूम का क्वालिटी ना, अच्छा ज्वाइंटर, ये तो मैं पहले ही रिपीट कर चुका हूँ, बता चुका हूँ कि आप कौन सा ब्रांच से आईटीआई या डिप्लोमा करके आए हैं, यहाँ पर कोई वो मायने नहीं रखता है, आपको काम कुछ भी मिल सकता है, ठीक है। इसके बाद अच्छा रूम का क्वालिटी ना, मैं दुर्गापुर का रूम का क्वालिटी मैं कैटेगरी वन का दिखा दूंगा, मैं अभी कैटेगरी वन में ही हूँ। अच्छा, यहाँ पर what is perks, देखिए पर्क्स के बारे में मैं यहाँ पर डिस्कस कर देता हूँ, इनको पर्क्स के बारे में मालूम नहीं है। तो पर्क्स क्या होता है, पहले पर्क्स नहीं मिलता था, ठीक है। जैसे आपको घूमने फिरने के लिए चार साल में तीस हज़ार रुपया दिया जाता था। इसके बाद मतलब कि चार साल के अंदर में दो ठो मिलता था, एक है तीस हज़ार और एक है छोटा वाला जो कि लगभग पाँच छः हज़ार मिलता था, ठीक है। तो ये सभी को हटा के, ये जो मिलता था घूमने के लिए, ये सभी को हटा के वो पर्क्स में डाल दिया, पर्क्स में डाल दिया, ठीक है। तो पर्क्स अभी कितना है, साढ़े छब्बीस परसेंट। मैं एक बार यहाँ पर लिख के दिखाऊंगा, पर्क्स जो है साढ़े छब्बीस परसेंट में एग्री हुआ है, जो पे रिवीजन हुआ, इससे पहले पर्क्स नहीं मिलता था। क्लियर है ना? यानी कि बेसिक, बेसिक का साढ़े छब्बीस परसेंट आपको मिलेगा। लेकिन कुछ लोगों ने बोला कि बेसिक प्लस डीए का मिलता है, इसका मैं एक्यूरेट कैलकुलेशन करके बताऊंगा। तो पर्क्स के बारे में आपको मालूम हो चुका होगा। अब चलते हैं आगे, देखते हैं कि आगे क्या लिखते हैं। यहाँ पर देखिए, thank you sir for the video sir. Sir EPF यानी कि पीएफ के बारे में बोल रहे हैं, पीएफ और एनपीएस पे एक वीडियो बना दीजिए, रिटायर होने पर हमें कितना पेंशन या रिटायरमेंट मिलेगी। I am also SAIL Bokaro employee. ये सेल बोकारो में एम्प्लॉय हैं और ये बोल रहे हैं कि पीएफ का और एनपीएस का वीडियो बना दीजिए ताकि रिटायरमेंट के बाद क्या मिलेगा, पेंशन कितना मिलेगा और रिटायरमेंट के बाद क्या मिलेगा। और यहाँ पर ये क्या लिख रहे हैं सर, अच्छा वही चीज़ ना सर, करंट salary स्लिप पे वीडियो बनाए सर ओसीटी के लिए आफ्टर पे रिवीजन। अच्छा pay revision हुआ है उसके बाद जस्ट एस वन में तो कोई नहीं है, अगर एस वन में कोई रहता उसके लिए बना देता, या डिप्लोमा के लिए एस थ्री में कोई रहता तो उसके लिए बना देता। तो दुर्गापुर में अभी कोई एस वन या एस थ्री में जस्ट ज्वाइनिंग वाला नहीं है। और मैंने अपना पे स्लिप बनाया था जो कि एस फोर का था, और इसी साल में यानी कि 2022 में मैं अगस्त सितंबर में एस फाइव हो जाऊंगा। तो मैं फिर से अगला जो पेमेंट आने वाला है उस पर मैं वीडियो बना दूंगा, उसी का पे स्लिप पर बना दूंगा, क्योंकि ये जो पे स्लिप आपको मिला था उसमें लगभग में 9000 तो एक्स्ट्रा पेमेंट था ना, तो इसके बाद जो मैं वीडियो बनाऊंगा उसमें आपको एक्यूरेट पता चल जाएगा। लेकिन अगर आप ज्वाइन करते हैं जस्ट और ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाता है तो आपको चालीस हज़ार ग्रोस होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। अच्छा अब यहाँ पर इसका भी पढ़ लेते हैं, क्या सर करंट salary, अच्छा वही है ना, after two year training, training के बाद बोल रहे थे ना, तो ट्रेनिंग के बाद चालीस हज़ार एकदम श्योर होगा, इसमें कोई शक नहीं है। भाई 2022 का एस थ्री का पे स्लिप अपलोड करो ना। अच्छा देखिए एस थ्री में जस्ट यहाँ पर तो कोई ज्वाइन नहीं किया है इसीलिए मुझे मिला नहीं, लेकिन इसमें कोई डाउट नहीं, आपको चालीस हज़ार ग्रोस होगा, टोटल होगा। अब चलते हैं आगे, यहाँ पर क्या लिखते हैं, अच्छा इसको मुझे हटाना चाहिए था। सबसे कम salary sail देता है, राइट है, सबसे कम salary sail देता है। लेकिन एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, रेलवे जेई में एक मेरा दोस्त ज्वाइन किया है, उसको लगभग में चालीस हज़ार मिल रहा है ट्रेनिंग पीरियड में, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, चालीस हज़ार मिल रहा है। लेकिन सोचिए स्टार्टिंग से ही मिल रहा है, लेकिन सेल में तो स्टार्टिंग में आपको स्टाइपन मिलता है जो कि बहुत ही बकवास होता है ना।
अच्छा, और ये बोला कि ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद लगभग में पचपन हज़ार आसपास जाएगा, लेकिन जब ट्रेनिंग कंप्लीट होगा शायद नेक्स्ट मंथ में कंप्लीट होगा और salary भी आएगा, उससे मैं पूछ कर जरूर बताऊंगा कि रेलवे जेई में ट्रेनिंग के बाद क्या मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर ट्रेनिंग के बाद आपको चालीस हज़ार, वहाँ पर पचपन हज़ार, तो पंद्रह हज़ार का डिफरेंस हो जा रहा है। तो रियल में हाँ एक चीज़ है कि जेई में, रेलवे जेई में थोड़ा ज़्यादा मिला, लेकिन वहाँ पर एच आर ए यानी कि हाउस रेंट अलाउंस मिलता है और सेल में नहीं मिलता है, सेल में क्वार्टर देता है। अगर आप आ, सेल में भी अगर देता एच आर ए तो थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता, लेकिन आप अगर आपको एच आर ए मिला तो आपको तो रहने के लिए तो क्वार्टर लेना ही होगा, और सेल में आपको हॉस्पिटल फैसिलिटी मिल जाता है। इसमें सर फिर एक वीडियो बना दीजिए एस थ्री का ग्रोस salary कितना होगा। ये मैंने तो अपना एस फोर का बनाया था, मैं फिर से बना दूंगा। अगला वीडियो, अगला comment किया है इनका मैं देख लेता हूं। Dhananjay, new new wage revision का salary स्लिप का वीडियो बनाइए सर, दिसंबर से ही न्यू salary मिल रहा है। हाँ salary तो मिल रहा है, मिलने लगा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और ये क्या बोलते हैं Mukesh Kumar sir, first year में रूम मिलता है या नहीं? देखिए कहाँ पर रूम है या नहीं है, कितना क्वार्टर है, उस पर डिपेंड करता है। दुर्गापुर में तो क्वार्टर की कमी नहीं है, आप ज्वाइनिंग करते के साथ आपको मिल जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन कहीं-कहीं पर क्वार्टर कमी है जिसके चलते नहीं मिलता है। जैसे बर्नपुर में, बर्नपुर में क्या है, क्वार्टर की कमी है, तो वहाँ पर अगर क्वार्टर मिलेगा भी तो एक ही क्वार्टर में दो लोग को रहना पड़ता है। ऐसा हुआ है, मैं देखा हूँ, मेरा दोस्त ज्वाइन किया था वहाँ पर। तो जहाँ पर क्वार्टर की कमी है वहाँ पर दिक्कत होगा, जहाँ पर क्वार्टर की कमी नहीं है वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं, आपको तुरंत मिलेगा, ज्वाइनिंग के साथ आप एलिजिबल हो जाते हैं। अगला देखते हैं क्या है, सेल में ज्वाइनिंग करने के बाद यदि पाँच ईयर से पहले जॉब छोड़ना चाहता है तो NOC मिलेगा। पाँच साल से पहले नहीं मिलेगा, पाँच साल से पहले नहीं मिलेगा, पाँच साल के बाद ही मिलेगा। लेकिन छोड़ना चाहते हैं जॉब, अगर छोड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर कोई बॉन्ड नहीं है कि आप ज्वाइन किए हैं तो आपको यहाँ पर रहना ही होगा, अगर छोड़ेंगे तो बॉन्ड देना होगा, ऐसा नहीं है। बॉन्ड भरने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर एकदम बिल्कुल फ्री है, आप जब चाहें तब छोड़ के जा सकते हैं, लेकिन NOC सिर्फ नहीं मिलता है। तो अगर आप कहीं पर फॉर्म भरते हैं ना, तो आपको क्या करना है, ज्वाइनिंग करने के बाद जब फॉर्म भरते हैं तो आप मत दिखाइए कि आप नौकरी कर रहे हैं, ये नहीं दिखाइएगा। अगला ये क्या लिखते हैं, सेल में रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस बताइए। अच्छा, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस ठीक है, मैं बता दूंगा।
अच्छा, अब आगे देखते हैं आगे क्या है। ये क्या लिखते हैं, सेल ओसीटी ट्रेनिंग में रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस। अच्छा वही है ना, ठीक है ठीक है, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस ठीक है, मैं बता दूंगा। अगला comment में क्या है ये, राधेश्याम सर मेरा इसरो में टेक्निकल बी में हुआ है और बोकारो में अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग में हुआ है, तो मेरे लिए कौन सा बेहतर होगा? आ, अच्छा, ये बहुत दिनों पहले का ये comment है, ये मुझे पहले ही जवाब देना चाहिए था। चार सप्ताह हो गया, यानी कि एक महीना हो गया। सॉरी अगर आपको ये comment का जवाब नहीं मिला था, लेकिन मैंने रिप्लाई शायद कुछ किया था। तो अगर इसरो में हुआ है तो इसरो में तो बहुत ही अच्छा होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर और एक चीज़ देखिएगा, जैसे इसरो में आपको कहाँ पर जॉब मिलने वाला है और सेल में आप कहाँ पर हुआ है, कहाँ बोले बोकारो में ना, अच्छा बोकारो में। तो अगर आप नज़दीक देखना चाहते हैं तो आप ये देख लीजिएगा कि इसरो नज़दीक है कि बोकारो नज़दीक है। और अगर सेल का ज्वाइनिंग पहले होता है तो आप सेल में पहले ज्वाइन करके देख लीजिए कि आपको कौन सा डिपार्टमेंट मिला है। अगर अच्छा डिपार्टमेंट मिला है तो सेल में भी आईटीआई वालों को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आईटीआई और डिप्लोमा में यहाँ पर कोई अंतर नहीं है। तो चालीस हज़ार, अब यहाँ पर पेमेंट आपको चालीस हज़ार तो होगा ट्रेनिंग के बाद, तो आप देख लीजिएगा कि इसरो में, लेकिन इसरो में अच्छा होना चाहिए। लेकिन अगर सेल में पहले ज्वाइन करते हैं तो आप सेल में पहले ज्वाइन करके देख लीजिएगा, क्योंकि सेल में आपको रिजाइन देने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब चाहे तब आप रिजाइन देके जा सकते हैं। अच्छा, आगे यहाँ पर क्या लिखते हैं, केमिकल ब्रांच अभी के टाइम में के लिए बेस्ट है। अच्छा, केमिकल ब्रांच ना, हाँ केमिकल वाले भी सेल में बहुत ज़्यादा आते हैं, तो कोई इसमें दिक्कत नहीं है, अच्छा है। इसके बाद आगे देखते हैं ये क्या बोलते हैं, सर जी सूरत में इतना मिलता है क्या? अच्छा, सूरत में, सूरत में मतलब आप क्या बोले, सूरत राज्य में, या फिर एक वर्ड होता है कि रियली में इतना मिलेगा, सूरत में इतना मिलेगा। तो इसमें क्या था, सेल डिप्लोमा और आईटीआई का न्यू सैलरी ना, तो ट्रेनिंग के बाद आपको डिप्लोमा या आईटीआई वालों को चालीस हज़ार ग्रोस जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन अगर डीए अच्छा खासा बढ़ता रहा तो और ज़्यादा होगा। अब डीए पे डिपेंड करेगा, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, आपको ग्रोस तो चालीस हज़ार जाएगा ही, लेकिन अगर डीए अच्छा खासा बढ़ा तो और भी पेमेंट बढ़ेगा। एस फोर को कितना पेमेंट मिलता है, तो ट्रेनिंग के बाद चालीस हज़ार ही मिलेगा एस फोर को। अच्छा, एस फोर को ज़्यादा होगा क्योंकि एस थ्री के बाद एस फोर जाएंगे, यानी कि चार साल में ना, तो चार साल में जाएंगे तो थोड़ा ज़्यादा होगा, इसमें चालीस हज़ार से ज़्यादा होगा। अभी तो मैं एस फोर में ही हूँ, लेकिन इसी साल में मैं एस फाइव में चला जाऊँगा, तो अब मैं एस फाइव ही समझूंगा क्योंकि इस साल में होने वाला है एस फाइव। और आगे क्या लिखते हैं, टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया होगा, बड़ा वीडियो हो गया होगा।
भैया एस सी बोकारो का रिजल्ट कब तक आएगा? 6 सितंबर को इंटरव्यू हो गया है, शायद बोकारो का अब रिजल्ट आने वाला है, उसका मैं कुछ नोटिफिकेशन देखा हूँ, तो रिजल्ट आ गया होगा या आने वाला है, तैयार रहिए। और सर बोकारो का न्यू वैकेंसी कब तक आएगा? हाँ, अब वैकेंसी की बात आया ना तो <coughs> जो भी कमज़ोर स्टूडेंट को मैं स्पेशल में कहना चाहूँगा, जो भी कमज़ोर स्टूडेंट है, नौकरी नहीं हो पा रहा है, तो आप क्या करिएगा, तैयारी करते रहिए। सेल में सेल में बहुत ज़्यादा वैकेंसी आएगा। कब आएगा? 2022, 2023, 2024 में। ये तीन साल जो है ना, 22, 23, 24, ये तीन साल में ज़्यादा वैकेंसी आने वाला है, क्योंकि जो पुराने लोग थे मैक्सिमम वो तेईस चौबीस में पूरा खाली हो जाएगा। अगर दुर्गापुर स्टील प्लांट की बात करूं तो पूरा का पूरा खाली हो जाएगा, तो वैकेंसी तो लेना ही होगा। तो जो भी कमज़ोर स्टूडेंट हैं, तेज़ स्टूडेंट तो कहीं भी नौकरी ले ही लेते हैं, लेकिन कमज़ोर स्टूडेंट को मैं कहना चाहूँगा कि आप तैयारी कंटिन्यू रखिएगा, सेल में वैकेंसी आएगा। बाईस, तेईस, चौबीस के अंदर में बहुत ज़बरदस्त वैकेंसी आएगा। और ये क्या लिखते हैं, अच्छा ये हो गया, कोई अपडेट है डिप्लोमा वालों का ट्रेनिंग के कितना सैलरी? कोई अपडेट तो नहीं है, जो पहले से मिलते आ रहा है वही मिलेगा। अच्छा यहाँ पर ये लिख रहे हैं O C T skill test result कब आएगा, ज्वाइनिंग कब तक देगा एडवर्टीजमेंट बी एस एल। अच्छा देखिए, ये तो कोविड नाइन्टीन के चलते थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ है, नहीं तो बहुत जल्दी रिजल्ट आ जाता था। जिसमें मैंने एग्ज़ाम दिया था, इंटरव्यू दिया था, बहुत ही फास्ट हुआ था, क्योंकि कंपनी में यानी कि फैक्ट्री में लोगों की ज़रूरत है ना, तो टाइम वेस्ट क्यों करेगा। अभी तो कोविड के चलते प्रॉब्लम हो रहा है और आदमी की ज़रूरत है, आदमी के बिना अगर काम यहाँ पर रुका हुआ है, काम अच्छा नहीं हो पा रहा है, तो डिले क्यों करेगा, डिले नहीं करेगा। लेकिन किसी कारणवश तो हो रहा है, जैसे अभी कोविड का मामला चल रहा है। और आगे देख लेते हैं आगे क्या है। बरनपुर सेल 2018 का रिजल्ट कब तक आएगा? या अच्छे यहाँ का भी रिजल्ट नहीं आया, वही सिर्फ कोविड नाइन्टीन के चलते प्रॉब्लम हो रहा है। और ये तो बहुत पहले का है, हो सके आ भी गया होगा, क्योंकि मैं भी नोटिफिकेशन देख नहीं रहा हूँ, लेकिन अब कंटिन्यू मैं वीडियो बनाऊँगा। सर सेल दुर्गापुर के स्किल टेस्ट का रिजल्ट, हाँ यहाँ का भी शायद नहीं आया है ना, सॉरी यहाँ का आया है कि नहीं आया है मुझे मालूम नहीं, क्योंकि मैं भी नोटिफिकेशन नहीं देख पा रहा हूँ। तो और ऐसे आ ही जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो इतना ही रहने देता हूँ। बिल्कुल आप लोगों को शायद comment का जवाब मिल गया होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो ज़रूर बताइएगा, और कोई कन्फ्यूजन होगा तो भी बताइएगा, मैं फिर से वीडियो बनाऊंगा।